अभी जो आप बाइक देख रहे हो ये है यामा का r15m moto gp edition के साथ में कंपनी ने इसे दोबारा से रिलॉन्च कर दिया है। तो अब आपको एक और नया ग्राफिक देखने को मिल रहा है जिसकी एक्सशोरूम कीमत है एक लाख सत्तानबे हजार दो सौ रुपए और नोट जाती है दो लाख उनतीस हजार रुपए। जबकि वहीं पे जो आप पहले से r15m देखते आ रहे हो उसकी ऑन रोड कीमत है दिल्ली में एक लाख पंचानबे हजार सात सौ रुपए और ऑन रोड जाती है दो लाख सत्ताईस हजार रुपए। दोनों में चेंजेस क्या हैं तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर के एलाइबिल्स देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वहीं पे r15m के monster energy में आपको ब्लैक कलर के एलाइबिल्स देखने को मिल जाते हैं। दोनों ही बाइक में आपको यूएसडी टाइप के फोक दिखाई देंगे। फ्रंट लुक काफी ज्यादा चेंज आपको नजर आएगा। पूरा का जो कलर है पूरा का पूरा गाड़ी का यहाँ पे ब्लैक आउट रखा गया है, लेकिन यहाँ पे आपको स्टिकर्स बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। जैसे आप फ्रंट में देखोगे तो monster energy का स्टिकर देखने को मिल जाएगा, एनोस का भी स्टिकर देखने को मिलेगा। ग्राफिक आपको कुछ नए मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रीन कलर के कुछ स्पोर्टी टाइप के ग्राफिक दिए गए हैं। बाकी यामा लूप का भी स्टिकर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। दोनों साइड में आपको एलईडी डीआरएल मिलेंगे, प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिलेगा। फ्रंट मेडी गार्ड पे भी आपको स्टिकर देखने को मिल जाता है। साइड लुक की बात करते हैं तो आपको r15m का स्टिकर देखने को मिलेगा। ब्लैक एंड ब्लू कलर का ग्राफिक दिया गया है, साथ में ग्रीन कलर का यहाँ पे टेपिंग दी गई है। लेकिन यहाँ पे r15m के पहले वाले एडिशन में आपको ऐसे कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेंगे। तो अगर आप देखोगे इस बाइक को तो यार देखने में काफी ज्यादा खूबसूरत दिखाई देगी। इसके पैनल पे आपको monster energy का एडिशन का आपको स्टिकर देखने को मिल जाएगा। बाकी नीचे में आपको यामा लूप का स्टिकर देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के बात यह है कि अब यामा कंपनी ने एक और नया कलर r15m में दे दिया है। दूसरी जो सबसे बड़े चेंजेस है इसके फ्यूल टैंक में है। यहाँ पे फ्यूल टैंक देखोगे तो ब्लू एंड ब्लैक मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको black and silver fuel tank देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा चेंजेस ये हो जाता है। दोनों ही बाइक ई ट्वेंटी अपडेट के साथ लैस हैं। और एक और जो बहुत ज्यादा पावरफुल और मोस्ट चेंजेस हैं, यहाँ पे जो आपको यामा का लोगो मिलता है वो आपको मिलता है सिल्वर कलर में, और यहाँ पे जो यामा का लोगो मिलता है आपको गोल्ड कलर में देखने को मिलेगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा चेंजेस यहाँ पे नजर आने वाला है। तो यार देखने में यार बाइक काफी ज्यादा खूबसूरत है। फ्यूल टैंक पे भी आपको काफी ज्यादा बढ़िया ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और जब ये बाइक आप लेके निकलोगे तो एक बार जरूर लोग इसको देखेंगे, क्योंकि ये ऐसा जो कलर है ना काफी ज्यादा स्पोर्टी लुक है और स्पोर्टी बाइक ही है, एरोडायनामिक बाइक है, देखने में यार काफी ज्यादा अच्छी है और यामा के r15 लोगों के दिलों पे राज करती है। पैनल पे देखोगे तो यहाँ पे आपको बहुत ही मामूली से स्टिकर देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर आप जाते हो r15m के monster energy के साथ तो यहाँ पे जो स्टिकर मिलेगा भाई बहुत ही बढ़िया गजब का स्टिकर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो कुल मिला के इसके पावर परफॉर्मेंस इंजन में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं, सेम पहले जैसा ही पावर और परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। 18.4 पीएस की पावर जनरेट करता है, 14.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। तो सब कुछ यहाँ पे सेम मिलता है। असिस्ट स्लीपर क्लच मिल जाएगा, बीबीए मिल जाएगा, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, क्विक शिफ्टर मिल जाएगा। तो सब कुछ इस बाइक में पहले के जैसा सेम ही है, लेकिन चेंजेस हैं तो सिर्फ इसके कलर और ग्राफिक्स को लेके। तो ये बाइक आपको देखने में कैसी लगी कमेंट कर देना मुझे, मुझे जान के अच्छा लगेगा कि आप लोग इस बाइक को पसंद करते हैं कि नहीं पसंद करते हैं। खासकर जो r15m के लवर हैं, r15 के सीरीज के लवर हैं, उनको तो ये बाइक यार काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। इस r15 के monster energy में आपको हंड्रेड बाई एट्टी सेक्शन का टायर मिलेगा, रियर में one forty by seventy section का टायर मिलेगा, फ्रंट में दो सौ बयासी एम एम का डिस्क ब्रेक और पीछे में दो सौ बीस एम एम का डिस्क ब्रेक मिलेगा। डुअल चैनल एबीएस मिलता है, डुअल हॉर्न मिल जाते हैं, सब कुछ यार पहले जैसा ही है, कोई भी चेंजेस नहीं है। लेकिन यार ये बाइक में अब एक और नया कलर आ चुका है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल पे भाई नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे अपडेट लेके आता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।